तो जी क्या आप भी जानते हो कुछ दिनों से वायरल हो रहे इस नाश्ते के बारे में जिसको आप गेहूँ के आटे से तैयार कर सकते हो, जैसे कि मैंने किया है। अगर आपके पास आटा बच गया है तो उससे भी आप इसको बना सकते हो, वरना तो आप चाहे तो ताज़ा आटा गूंद कर भी बना सकते हो। तो मेरे पास ना ये सुबह में थोड़ा सा नमक का आटा बच गया था, मैंने बच्चों के लिए पराठे बनाए थे, उसी में से थोड़ा सा आटा बच गया था। मैंने सोचा इस रेसिपी को आपको बनाकर दिखा देती हूँ, क्योंकि मैं इस रेसिपी को पहले भी बना चुकी हूँ। तो मैंने आटे में से छोटे छोटे पेड़े निकाल लिए, एक पेड़ा लिया, इसके ऊपर सूखा आटा लगाया और उसको एकदम पतला बेल लिया। अब यहाँ पर मैंने एक पेंसिल रखकर इसको इस तरह से रोल कर दिया। इसके किनारे पर थोड़ा सा ना हम पानी लगा देंगे ताकि ये बहुत अच्छे से सील हो जाए। और ये देखिए मैंने इसको बहुत अच्छे से रोल कर दिया। तो यहाँ पर ये आटे के रोल हम इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। तो मैंने सारे के सारे तैयार कर लिए हैं। इधर मैंने कढ़ाई में पानी रख दिया है गर्म होने के लिए। इसके अंदर दो चम्मच मैंने तेल भी डाल दिया है। जब ये पानी बहुत अच्छे से गर्म हो जाएगा, इसके अंदर उबाल आने लगेगा। फिर जो मैंने ये आटे के रोल तैयार किए हैं, ये हम इसके अंदर एक एक करके डाल देंगे। सारे के सारे रोल डाल देने हैं। अगर आपके पास फीका आटा है, नमक नहीं है आटे में, तो फिर आप यहीं पर नमक भी डाल सकते हो थोड़ा सा। तो मैंने नमक नहीं डाला है क्योंकि मेरे पास ये नमक का आटा था। मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया और तीन चार मिनट के लिए बहुत अच्छे से पका लिया और ये हमारे आटे के रोल बिल्कुल तैयार हो गए हैं। जब ये थोड़े ठंडे हो गए थे फिर मैंने इनको छोटे छोटे पीस में कट कर लिया। तो ये देखिए इस तरह से इसको काट कर तैयार कर लेना है। यहाँ पर आप चाहे तो इसको इस तरह से तैयार करके किसी भी जिप लॉक बैग में डालकर फ्रिज में रख सकते हो दो तीन दिन के लिए। जब भी आपका मन हो तभी आप इस नाश्ते को तैयार कर सकते हो। तो इधर मैंने कढ़ाई ले ली, कढ़ाई में दो तीन चम्मच तेल गरम कर लिया, एक चम्मच इसके अंदर बारीक कटा हुआ लहसुन डाल दिया और जब लहसुन हल्का सा फ्राई हो गया मैंने इसके अंदर प्याज डाल दी, स्वीट कॉर्न डाल दिए और इनको भी हल्का सा मिक्स कर लिया। थोड़ा सा नमक डालकर हल्का सा पका लिया और थोड़ा इसको पकाने के बाद मैंने इसके अंदर डाल दिया है टमाटर। तो मैंने एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया, हरी मिर्चें और शिमला मिर्च। यहाँ पर आपको जो भी सब्ज़ी पसंद हो आप वही डाल सकते हो, जो सब्ज़ी ना पसंद हो उसको आप निकाल भी सकते हो। सारी सब्जियों को मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया, गैस फ्लेम लो कर दिया। मैंने यहाँ पर डाल दिया जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, चाट मसाला और यहीं पर मैंने डाला है थोड़ा सा मैगी मसाला। दो तीन चम्मच मैंने पानी डाला, सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर दिया और मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पर ये टमाटो सॉस डाल दिया करीबन दो चम्मच। यहीं पर अगर आपको पसंद है तो मेयोनीज भी डाल सकते हो, तो मैंने यहाँ पर दो तीन चम्मच ये मेयोनीज भी डाल दी है। अब जो मैंने ये आटे का ज़बरदस्त वाला pasta तैयार किया था ये डाल देंगे और इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर हम गैस फ्लेम लो कर देंगे, दो तीन मिनट इसको लो फ्लेम पर पकाएँगे। ये हमारे नाश्ते को लो फ्लेम पर पकते हुए दो से तीन मिनट हो गई है। मैंने इसके अंदर थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है और थोड़ा सा बटर डाल दिया है। इसके अंदर ना लास्ट में बटर थोड़ा सा ज़रूर से डालिएगा, उससे इसका टेस्ट और भी ज़बरदस्त आएगा और ये बहुत ही मज़े का नाश्ता हमारा बनकर तैयार है। यकीन मानिए जब आप इसको बनाओगे ना तो बच्चे हर रोज़ इसी को मांग कर खाएँगे। बच्चे इसको टिफ़िन में भी बड़ी आसानी से ले जा सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त वाला, बहुत ही बढ़िया बचे हुए आटे से बना हुआ ये टेस्टी नाश्ता बिल्कुल तैयार है। तो आप इसको ज़रूर से बनाइएगा, बहुत अच्छी रेसिपी है। रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट पे ज़रूर से बताइएगा। Thank you.